Hello friends, welcome to my channel PCS with Chauhan. Guys मेरा नाम है किरण चौहान। यहाँ हम कर रहे हैं Ghatna Chakra की सामान्य भूगोल की बुक, जिसमें हमारा पार्ट चला है विश्व का भूगोल यानी कि World Geography. तो दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 29 यानी कि द्वीप यानी कि आइलैंड्स, ठीक है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसे लगे, शेयर करिएगा अपने दोस्तों में। एंड गाइस अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले एक बार देख लेते हैं हम लोग इंडेक्स, राइट। तो देखिए दोनों तरफ देखते हुए चलेगा। और अभी जो हम पहुंच चुके हैं वो है हमारा चैप्टर नंबर 29 यानी कि द्वीप आइलैंड्स, ठीक है। आगे भी आप दोनों देख लीजिए कि कौन-कौन से टॉपिक्स हो चुके हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स होने हैं हमारे, ठीक है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई प्लीज़ लाइक करिएगा एंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए यहाँ से हमारा होता है चैप्टर स्टार्ट। यहाँ लिखा है द्वीप, द्वीप का मतलब होता है आइलैंड्स, ठीक है। तो स्पेलिंग है आइस, इस आइलैंड, जो भी आइलैंड होता है गाइस। तो इसने कहा द्वीप है स्थलखंड के ऐसे भाग होते हैं जिन्हें चारों ओर जल, जिनके चारों ओर जल का विस्तार होता है। मतलब तो मतलब ये द्वीप है, इसके चारों तरफ क्या होगा आपको जल ही जल मिलेगा, ठीक है। अब इसने कहा कि जो ग्रीनलैंड है क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। मतलब आपको क्या याद रखना है, ग्रीनलैंड कहाँ पे मिलेगा आपको गाइस। जब आप बनाते हैं यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट बनाते हैं, मतलब नॉर्थ अमेरिका क्या बोलते हैं उसे, महाद्वीप, और फिर यहाँ पे होता है साउथ अमेरिका महाद्वीप, यहाँ होता है आपका यूरोप, यहाँ होता है आपका अफ्रीका, यहाँ होता है आपका एशिया, यहाँ होता है आपका ऑस्ट्रेलिया, मान लेते हैं थोड़ा और नीचे होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलेगा ग्रीनलैंड, विश्व का सबसे बड़ा आइलैंड है, ठीक है, मतलब सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है। इसका जो क्षेत्रफल है वो ये लिखा है, आप पढ़ लीजिए, रट लीजिए, नहीं भी पढ़ते हैं तो कोई बात नहीं। और इसने कहा ग्रीनलैंड जो है डेनमार्क के अधीन है, मतलब इसने बोला कि जो ग्रीनलैंड है वो किसके अधीन हो गया आपका, डेनमार्क के। अब डेनमार्क कहाँ होता है, तो गाइस देखिए ये होता है आपका नॉर्थ अमेरिका, ये होता है आपका साउथ अमेरिका, यहाँ पे ये हो गया आपका यूरोप, ठीक है। तो अब हमने थोड़ा सा यूरोप बना दिया, आ, ऐसा ही होता है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिलेगा यूरोप में डेनमार्क, और यहाँ है हमारा ग्रीनलैंड, ठीक है। तो किसके अधीन है, डेनमार्क के अधीन है ग्रीनलैंड, ठीक है। अब लिखा है नूक, जो है ग्रीनलैंड का सबसे बड़ा और सबसे बड़ा एवं राजधानी नगर है। सबसे बड़ा नगर ग्रीनलैंड का नूक, और ग्रीनलैंड की राजधानी नूक। ओके आगे बढ़ जाते हैं। नूक की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है, एक से तीन मीटर तक है। एक से तीन मीटर कितना होता है जरा सा। अब आ जाते हैं सेकंड न्यू गिनी पे। अब न्यू गिनी कहाँ मिलेगा ये भी देखेंगे हम लोग। तो न्यू गिनी ऑस्ट्रेलिया के उत्तर में स्थित विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। तो देखिए जब आप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप देखते हैं ना ऐसे करके, ऐसा ही है कुछ, ठीक है, तो उसके यहाँ पे आपको ऐसे करके मिल जाएगा न्यू गिनी, ठीक है, यहाँ मिल जाएगा आपको न्यू गिनी। ओके, तो इसने कहा जो फर्स्ट नंबर पे है ग्रीनलैंड और सेकंड नंबर पे द्वीप जो है सबसे बड़ा विश्व का वो है न्यू गिनी, राइट, ऑस्ट्रेलिया के उत्तर में। तो इसे कहा ये ऑस्ट्रेलिया की मुख्य भूमि से जो है आपका कौन सी जल संधि द्वारा अलग है, वो है आपकी टोरेस जल संधि, यानी कि ऑस्ट्रेलिया और इसके बीच में जो पानी बह रहा है ना, उस, वो जल संधि कौन सी है? वो है टॉरेस जल संधि। इसके द्वारा जो है ऑस्ट्रेलिया से ये अलग हो जाता है। तो इसका क्षेत्रफल भी यहाँ लिखा है गाइस, आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लीजिए, छोड़ना चाहते हो तो छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं, नहीं पूछ रहा कोई। अब जो इसने कहा कि जो तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है वो आपका है बोर्नियो। अब ये बोर्नियो कहाँ आता है? तो इसने कहा बोर्नियो तीसरा है सबसे बड़ा, ठीक है। और इसने कहा जावा सा, जावा सागर के उत्तर में स्थित ये द्वीप जो है राजनीतिक रूप से तीन देशों यानी कि इंडोनेशिया, तो गाइस अब बोर्नियो भी देख लेते हैं कहाँ पे बना के थोड़ा सा। देखिए गाइस जब आप बनाते हो ना ऐसा करके, कहाँ पहुँचे हम लोग, ये देखिए ये आपका इंडिया है मान लेते हैं, ठीक है, ये आपका इंडिया है कुछ इस तरह से। यहाँ से आपका म्यांमार आता है, राइट, म्यांमार, थाईलैंड, कंबोड कंबोडिया आपका ये वो वियतनाम हो गया आपका, और एक क्या था लाओस, ये सब हो जाता है। नीचे स्विट्ज़रलैंड भी आ जाता है, नीचे मालदी मलेशिया आ जाता है। तो गाइस यहाँ पे देखिए ऐसे यहाँ पे यहाँ पे फिलीपींस आ जाता है, यहाँ पे एक छोटा सा, यहाँ पे आपको छोटा सा ऐसा करके मिलेगा बोर्नियो। एक मिनट दोस्तों, तो गाइस जो मैंने ऐसे करके बनाया था ना, यहाँ पे फिलीपींस नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पे आपको बोर्नियो मिल जाएगा, जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ सब आपके वो तीन चार पाँच छः देश मिल जाएंगे। यहाँ पे आपका स्विट्ज़रलैंड भी मिल जाएगा, यहीं पे आपको मलेशिया भी मिल जाएगा, यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे बोर्नियो मिल जाएगा। ये वाला पार्ट हो जाएगा बोर्नियो का, ठीक है, ये आ गया। तो इसने लिखा है बोर्नियो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है, जावा सागर के उत्तर में स्थित है। और ये जो है, अब देखिए इसने क्या कहानी लिखी है, ये थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो इसने कहा जावा सागर के उत्तर में स्थित ये द्वीप राजनीतिक रूप से तीन देशों यानी कि इंडोनेशिया 75%, मलेशिया 26% एंड ब्रुनेई में विभाजित है, ठीक है। ये जो द्वीप है उसके तीन पार्ट हैं, एक तो 73% तो इंडोनेशिया का पार्ट है, ठीक है, और मलेशिया का 26% पार्ट आता है एंड ब्रुनेई का पार्ट आता है, राइट। तो इसमें लिखा है इंडो इंडोनेशिया का कालीमंतन क्षेत्र बोर्नियो द्वीप पर द्वीप का अंग अंग है, यानी इंडोनेशिया का एक क्षेत्र है जिसका नाम है कालीमंतन, वो कौन से द्वीप है इसी। अब इसे लिखा है मालागासी या मेडागास्कर द्वीप जो हिंद महासागर के दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है, यानी कि कुछ ऐसा। यहाँ पे है नॉर्थ अमेरिका, यहाँ है साउथ अमेरिका, यहाँ है आपका यूरोप और यहाँ है आपका अफ्रीका, राइट। और यहाँ पे आपका ऐसे करके है एशिया, राइट। ये हो गया हमारा ऑस्ट्रेलिया, राइट। यहाँ पे एक ऐसे करके द्वीप है जिसका नाम है मेडागास्कर और ये आपका आता है इंडियन ओशन, मतलब हिंद महासागर। तो ये रहा आपका द्वीप अफ्रीका के पड़ोस में। ये देखिए गाइस, अब हम देख लेते हैं एक बार यहाँ पे, ये रहा आपका ग्रीनलैंड, एक पढ़ा हमने, फिर हमने सेकंड पढ़ा था यहाँ पे देखिए न्यू गिनी, ये रहा आपका न्यू गिना, न्यू गिनी, और ये ये आपका ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया न्यू गिनी, ठीक है। और इन दोनों के बीच में जो जल संधि है, यानी कि जो बीच में गैप है ना, टॉरस जल संधि कहते हैं उसे, ये रहा आपका मेडागास्कर। और अभी हमने बोर्नियो पढ़ा, ये देखिए ये रहा आपका बोर्नियो, ठीक है। इसमें तीन देशों का पार्ट है, इंडोनेशिया का हमने पढ़ा, ब्रुनेई पढ़ा, और एक हमने क्या पढ़ा था गाइस, मलेशिया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, मेडागास्कर की बात। मेडागास्कर हमने देख लिया, ये रहा मेडागास्कर, ये होता है हमारा अफ्रीका, ठीक है। तो देखिए गाइस मैं तो बहुत ख़राब सा बनाती थी, लेकिन ये समझ लीजिए, ये मैं बनाती हूँ नॉर्थ अमेरिका, ये मैं बनाती हूँ साउथ अमेरिका, राइट। यहाँ मैं बना देती हूँ यूरोप, इसके नीचे बना देती हूँ अफ्रीका, और ये हमारा बन जाता है एशिया, और ये बन जाता है छोटा सा ऑस्ट्रेलिया। चलिए ये मैं इस तरह से बना देती हूँ, थोड़ा समझ में आ जाए इसलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो यहाँ लिखा है मेडागास्कर के पूर्व में मॉरिशस, ओके, पश्चिम में अफ्रीका की मुख्य भूमि से लगा मोजाम्बिक देश अवस्थित है। इसका मतलब इसने ये बोला, इसने कहा कि अगर आप यहाँ से यहाँ की तरफ जाएंगे तो ये रहा मॉरिशस, मतलब यहाँ पे एक छोटा सा द्वीप ये दिखा रहा है मॉरिशस, और अगर आप इस साइड से जाएंगे तो ये अफ्रीका की मुख्य भूमि है, और यहाँ पे कौन सा देश है, मोजाम्बिक, ओके भाई ये बात कही इसने। अब इसने कहा जो मेडागास्कर है उसका क्षेत्रफल ये लिखा है, पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। विश्व का चौथा बड़ा द्वीप है, यानी फर्स्ट नंबर पे आइलैंड है, आइस सॉरी ग्रीनलैंड है, सेकंड नंबर पे हमने पढ़ा न्यू गिनी, थर्ड नंबर पे ब्रुनेई पढ़ा, सॉरी क्या पढ़ा था गाइस थर्ड नंबर पे, ये रहा हमारा थर्ड नंबर बोर्नियो, बोर्नियो पढ़ा था, फोर्थ नंबर पे मॉरिशस पढ़ा, सॉरी मेडागास्कर पढ़ा। अब आ जाते हैं हम, इसमें लिखा है डियागो गार्सिया, हिंद महासागर में स्थित द्वीप है डियागो गार्सिया। चलिए आइए देखिए हिंद महासागर में कहाँ है डियागो गार्सिया। तो गाइस ये देखिए हमारा ये है हमारा प्यारा भारत, उसके नीचे ही मिल जाएगा आपको, थोड़ी सी नहीं थोड़ी सी ज़्यादा दूर डियागो गार्सिया, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसने लिखा है पुर्तगाली खोजकर्ता, क्या नाम है यहाँ पर, डियागो गार्सिया ने इस द्वीप की खोज कब कर दी, 1500 ईस्वी में की थी। तो इन्हीं के नाम पे इस द्वीप का नाम भी क्या रख दिया गया, डियागो गार्सिया। अब कहाँ के, कहाँ के थे ये खोजकर्ता, पुर्तगाल के थे, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब इसने कहा 1814 और 1965 के बीच मॉरिशस का क्षेत्र था। तो इसने कहा कि जो डियागो गार्सिया है वो 1814 और 1965 के बीच, मतलब भारत आज़ाद हो जाता है उसके बाद की भी बात है, तो ये किसका पार्ट यानी कि किसका क्षेत्र था, मॉरिशस का क्षेत्र था। डियागो गार्सिया मतलब मॉरिशस का क्षेत्र था, तो मॉरिशस का ही क्षेत्र था कौन, डियागो गार्सिया, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं क्या कहानी लिखी है। तो इसने क्या बोला, इसने बोला कि बाद में ये ब्रिटेन के अधिकार क्षेत्र में आ गया, मतलब पहले मॉरिशस का पार्ट था, फिर इसने कहा बाद में देखिए हम सब भी कॉलोनी यानी कि उप क्या थे, उपनिवेश थे किसके, ब्रिटेन के, राइट। तो वैसे ही ये डियागो गार्सिया भी अब क्या है, ब्रिटेन के कब्जे में आ गया, ठीक है, अधिकार ब्रिटेन का हो गया। जिसे अब ब्रिटेन ने क्या किया, ब्रिटेन ने क्या किया 1976 में, राइट, यानी कि 1965 तक तो जो है ये है मॉरिशस का पार्ट था। अब उसके 10-11 साल बाद दस ग्यारह साल तक ब्रिटेन पे है। और फिर दस ग्यारह साल बाद अब ब्रिटेन ने क्या किया, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यानी कि यूएसए को ये पट्टे पे दे दिया, लीज पे दे दिया, पट्टा लीज एक ही बात है। तो अब नेक्स्ट इसमें क्या लिखा है, तो मतलब कितने दिन के लिए, निन्यानवे वर्ष के लिए, ठीक है। तो अभी निन्यानवे वर्ष अभी भैया पूरे हुए नहीं है, जब तक नहीं होंगे तब तक तो लीज पे रहेगा यूएसए के पास। चलिए, अब इसमें लिखा है शीत युद्ध यानी कि कोल्ड वॉर के समय यूएसए और ब्रिटेन ने यहाँ जो है वायु और नौसेना का ईंधन आपूर्ति केंद्र बना दिया। मतलब जो, जो लाइक सपोज कि एक बड़ा सा जहाज जा रहा है, उसका ईंधन खत्म हो जाता है, खत्म तो देखो नहीं होता है, लेकिन हाँ आप रखते हैं अपने पास, ठीक है, कम तो हो जाएगा ना। तो यहाँ पे इन्हें क्या किया, वायु या नौसेना के लिए ईंधन आपूर्ति केंद्र बना दिया डियागो गार्सिया में, ठीक है, यूएसए ने भी और ब्रिटेन ने भी। तो वर्तमान में यहाँ दोनों देशों के सामरिक वायु और क्या है थल सेना अड्डे हैं। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं सेशल्स। तो सेशल्स भी कहाँ है देख लेते हैं गाइस। देखिए क्या लिखा है, ये लिखा है सेशल्स, ये लिखा है सेशल्स, और ये आपका मेडागास्कर, ये हो गया सेशल्स, ये हो गया डियागो गार्सिया, ये हो गया मॉरिशस, ठीक है। चलिए सेशल्स की अब बात करते हैं, तो कहाँ गया सेशल्स है, ये रहा। तो सेशल्स द्वीप जो है मेडागास्कर के उत्तर में हिंद महासागर में, ये रहा अक्षांश और देशांतरी विस्तार, इसमें मतलब विस्तार बता दिया जिसकी हमें इतनी खास ज़रूरत नहीं है शायद। फिर लिखा है इस द्वीप समूह में कुल जो है 115 द्वीप सम्मिलित है, जिसमें से जो 41 ग्रेनाइट, 74 प्रवाल द्वीप हैं, मतलब 115 में से 74 तो प्रवाल द्वीप हैं और 41 ग्रेनाइट के हैं, ठीक है। अब इसने कहा चागोस द्वीप समूह हिंद महासागर के मध्य में स्थित है। चागोस, चलिए देखते हैं कि नहीं है कि नहीं है कि नहीं। तो वैसे यहाँ पे तो चागोस लिखा नहीं है, फिलहाल हम बता दें ये रहा आपका हिंद महासागर, यहीं कहीं आपको चागोस भी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चागोस द्वीप समूह हिंद महासागर के मध्य में स्थित है और ये द्वीप की यहाँ अक्षांशीय देशांतरीय स्थिति बता दी है जिसकी आ, शायद ज़रूरत ना हो, ठीक है। हल्का फुल्का याद रखिए, चार सात चार तो याद रखिए, अक्षांशीय स्थिति जरूर याद रखिए, ठीक है। अब इसने बोला कि आ, इस द्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, डियागो गार्सिया हो गया, लो इसका सबसे बड़ा द्वीप डियागो गार्सिया, चागोस द्वीप समूह है। देखिए द्वीप और द्वीप समूह, द्वीप समूह में बहुत सारे द्वीप आके मिल जाते हैं चागोस, ठीक है। अब इसमें लिखा है मॉरिशस द्वारा, सॉरी मॉरिशस द्वीप मेडागास्कर के पूर्वी भाग पर दक्षिणी हिंद महासागर में 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश 57 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। ओके, इसकी जरूरत नहीं है, इतना तो आप समझ गए कि जो ये है मॉरिशस है आपका मेडागास्कर के पूर्व में है। सोकोत्रा द्वीप यमन के अधिकार क्षेत्र में है तथा हिंद महासागर में स्थित है, ठीक है। तो इसमें लिखा है इंडोनेशिया द्वीप समूह पश्चिम में आसे से लेकर पूर्व में टॉरस जलसंधि जल संधि तक हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के मध्य स्थित है। यानी कि इसने जो इंडोनेशिया बोला ना गाइस, ये यहाँ से इसने कहा कहीं स्टार्ट होता है और ये होते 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 यहाँ तक पहुँच जाता है। मतलब ये देखो टॉरस जल संधि तक। तो हमने टॉरस जल संधि कहाँ पढ़ी थी गाइस? हमने यहाँ पढ़ी थी टॉरस जल संधि, ठीक है। तो यहाँ से कुछ यहाँ तक ये इंडोनेशिया का पार्ट है, राइट। बहुत छोटे छोटे द्वीप समूह बहुत सारे, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी को अलग करने वाला जल डमरू कौन सा है आपका? टॉरस। जल संधि कह दिए, जल डमरू कह दिए, एक ही बात है। तो ये हिंद महासागर का भी पार्ट है और प्रशांत महासागर का भी पार्ट है, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब लिखा है कि इंडोनेशिया के हाइड्रो ओशनोग्राफिक विभाग के अनुसार इंडोनेशिया द्वीप समूह में कुल इतने द्वीप हैं, मतलब ये तो याद, ये रट लो आप क्योंकि बहुत ज़्यादा है, सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार पाँच सौ आठ द्वीप हैं, जिसमें से छः हज़ार को नाम दिया गया है। भैया सत्रह हज़ार को नाम दे कह सकते हैं, ठीक है ठीक है। तो छः हज़ार को इन्हें नाम दे दिया, लगभग एक हज़ार जो है स्थायी रूप से बसे हुए, मतलब जहाँ पे लोग रहते हैं, ठीक है। यानी कि छः हज़ार को इन्होंने नाम दे दिया, इतने में से छः हज़ार को नाम दे दिया और इसमें जो है आपका एक हज़ार पे लोग रहते हैं। अब इसने कहा फिजी, फिजी कहाँ मिलेगा, एक बार को हम देख लें, इसमें दिख जाए तो देखिए, दिख ही गया। ये रहा आपका ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी साइड पे आपको देखिए यहाँ पे मिल जाएगा फिजी, ठीक है। तो इसने लिखा फिजी जो है दक्षिणी प्रशांत महासागर का एक द्वीपीय राष्ट्र है, ठीक है। कहाँ का है? प्रशांत महासागर का, और ये नीचे वाली साइड ऑस्ट्रेलिया वाली साइड तो दक्षिण में ही आएगी ना, तो दक्षिण प्रशांत महासागर का एक क्या है, द्वीपीय राष्ट्र है। ये वनुआतु के पूर्व, टोंगा के पश्चिम, तुवालू के दक्षिण में स्थित है। ओके, चलिए वनुआतु, टोंगा और तुवालू, चलिए देखें है कि नहीं। तो गाइस देखिए वनुआतु के तो दक्षिण में दिख रहा है और बाकी यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है, मतलब यहीं पे आपको छोटे-छोटे बहुत कुछ मिल जाएंगे द्वीप, ठीक है। तो, तो इसने बोला जैसे ये फिजी है तो इसने कहा वनुआतु के पूर्व में दिख जाएगा, टोंगा के पश्चिम में दिख जाएगा और तुवालू के दक्षिण में दिख जाएगा, ठीक है। ऐसा कुछ, ऐसा कुछ बोल दिया इसने, ठीक। फिजी द्वीप समूह में कितने थ्री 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 द्वीप हैं एवं इतने छोटे टापू हैं, मतलब फाइव टू टू टापू हैं, जिसमें से लगभग एक सौ छह स्थानीय रूप से बसे हुए हैं। इसकी जनसंख्या क्या है, जनसंख्या का एट्टी, एट्टी सेवन परसेंट भाग जो है केवल विटी लेवू और वानुआ लेवू द्वीप पर स्थित है। मतलब इसने कहा कि जो फिजी में दो द्वीप इसने बता दिए, एक विटी लेवू है और दूसरा है आपका वानुआ लेवू। इस पे जो है इनकी जो टोटल पॉपुलेशन का जो है एटी सेवन परसेंट लोग जो है रहते हैं इन्हीं दो द्वीपों पे। हालांकि द्वीप हमारे पास कितने हैं, थ्री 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 द्वीप हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ आ जाते हैं फॉकलैंड द्वीप समूह। दक्षिण अटलांटिक महासागर में दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दक्षिण पूर्वी तट पर अवस्थित है। ये यूनाइटेड किंगडम का समुद्र पारी भाग है, ठीक है। तो ये इस, ये किसका है पार्ट, यूनाइटेड किंगडम का है। और इसने क्या बोला, दक्षिण अटलांटिक महासागर में द, ये है आपका दक्षिण अमेरिका के आपका दक्षिण पूर्वी पार्ट साइड पे है। तो आइए देखिए फॉकलैंड दिख रहा है क्या हमको कहीं, हाँ देखिए। और ये किसका पार्ट, यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम का, ठीक है।
तो आगे बढ़ जाते हैं हम लोग गाइस, और कहाँ पहुँचे हम लोग? हाँ, इसके अतिरिक्त एजोर्स द्वीप पुर्तगाल, कैप वर्डे द्वीप और बहामा द्वीप भी अटलांटिक महासागर में स्थित है। तो Azores, Cape Verde, Bahama, Bahama, Azores और ये रहा आपका कैप वर्डे। ये सारे आपको कहाँ मिल रहे हैं? ये आपका अटलांटिक महासागर है। एक बार छोटा सा करके भी देख लेंगे इस North America, South America, Europe, Africa के बीच में एजोर्स, बहामास, कैप वर्डे, ठीक है। उसके बाद एक लिखा है प्रिटोरिका, एक लिखा है बरमूडा, ठीक है, ये भी आपको यहीं मिलेगा। त्रिनिदाद सॉरी त्रिनिदाद भी यहीं मिलेगा, यानी कि ये रहा आपका त्रिनिदाद, और यहाँ लिखा है टोबैगो, ये भी आपको यहीं मिल जाएगा, ठीक है। और और भी हैं गाइस, हवाई द्वीप समूह, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं दिखा रही हूँ आपको। हवाई द्वीप समूह नॉर्थ अमेरिका के इधर, यहाँ मिल जाएगा क्यूबा, यहीं पे मिल जाएगा जमैका, ये हो गया आपका Bahamas, Bermuda, Azores, Cape Verde, Puerto Rico और त्रिनिदाद। गाइस कुछ ही इंपॉर्टेंट, त्रिनिदाद और एंड टोबैगो, यही दो चार दस इंपॉर्टेंट होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा दस, ठीक है। चलिए कहाँ पहुँचे हम लोग? हम लोग कुछ यहाँ पहुँच गए। अब लिखा है मकाऊ या मकाओ हांगकांग से 64 किलोमीटर पश्चिम में स्थित है, यानी कि अगर ये हांगकांग है उससे 64 किलोमीटर पश्चिम में मकाओ। हांगकांग कहाँ है दोस्तों? यहाँ पे तो हांगकांग दिया नहीं, ताइवान दे रखा है खाली, ठीक है। यहीं कहीं आपको, ओह सॉरी, यहीं कहीं आपको मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ दे दिखाया नहीं है। तो आ, इसने लिखा है मकाओ प्रायद्वीप जो, अच्छा ये प्रायद्वीप है गाइस, ये प्रायद्वीप जो है चीन की मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ है। लंबी वार्ताओं के बाद हुए समझौते के तहत पुर्तगाल ने इस द्वीप को दिसंबर 1999 में जो है आधिकारिक तौर पर चीन को सौंप दिया। मतलब पहले इस पे कौन था? पुर्तगाल था, और इसने क्या किया, उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे किसको दे दिया? चीन को दे दिया। इसमें लिखा है ग्रेनाडा। ग्रेनाडा दक्षिण पूर्वी कैरिबियन सागर में स्थित एक द्वीपीय देश है और ग्रेनाडा देश में जो है तीन द्वीप शामिल हैं। तो सबसे पहले कैस्पियन सागर कहाँ पे है, तो आइए समझें कैस्पियन सागर कहाँ है, वहीं पे आपको मिलेगा कुछ, वहीं पे आपका कोई भला होगा गाइस। तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको कैस्पियन सागर। आइए थोड़ा सा मैं आपको छोटा करती हूँ। ये है आपका नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट, ये है साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट, और यहाँ मिलेगा आपको कैस्पियन सागर। तो यहीं पे इसने कहा कि आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, ग्रेनाडा। और ग्रेनाडा जो है आपका देखिए दक्षिण पूर्वी जो है कैस्पियन सागर में है, और इसमें जो है ग्रेनाडा तीन, सॉरी ग्रेनाडा देश में तीन द्वीप शामिल है। तीन द्वीप कौन कौन से, चलिए देखें।
तो गाइस यहाँ लिखा है ग्रेनाडा, कैरिकोड और पेटिट मार्टि मार्टिनिक, ठीक है, जो विंडवर्ड द्वीप समूह के दक्षिणी छोर का निर्माण करते हैं। देखिए उस मैप में ये लिखे नहीं है, फिलहाल हमने जगह आपको बता दी वहीं पे। अब ग्रेनाडा की राजधानी है सेंट जॉर्ज, जो ग्रेनाडा द्वीप के दक्षिण पश्चिमी तट पर स्थित है, अवस्थित है, स्थित है, अवस्थित है। चलिए इसमें लगा मसाले के अधिक उत्पादन के कारण इसे जो है मसाला द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। तो ग्रेनाडा द्वीप जो है आपका मसाले के लिए मसाला द्वीप भी कहा जाता है, ठीक है। अब लिखा है ये वेनेजुएला के उत्तर में लगभग 100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। अब वेनेजुएला कहाँ पे है, चलिए देख लें। तो गाइस यहाँ पे हमने कहा कैस्पियन सागर यहीं कहीं आपको मिल जाएगा, आ, आ, तो कहीं पे लिखा नहीं है वैसे, ठीक है। यहाँ पे आपको वेनेजुएला मिलेगा, वेनेजुएला के उत्तर में इसने बोला है। वेनेजुएला आपको कहाँ मिलेगा, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में मिलेगा, उसी के उत्तर में है। चलो उसके उत्तर में 100 किलोमीटर की दूरी पर है। अब यहाँ पे आते हैं बाली आरिक द्वीप समूह, पश्चिमी भूमध्य सागर में स्पेन तट के पास स्थित है। ओके, तो ये स्पेन के स्वायत्त प्रभाव है यहाँ पे, ठीक है, स्पेन का स्वायत्त प्रभाव है भूमध्य सागर में स्पेन के तट। चलिए आइए स्पेन पहुँचते हैं कहाँ पे, इसमें बालियारिक द्वीप समूह। तो स्पेन पहुँचते हैं गाइस, फिलहाल तो यहाँ दिखेगा ही नहीं हमें, इतना छोटा सा है। देखिए यूरोप है यहाँ पे, ये है यूरोप, ठीक है। तो आपको स्पेन कहाँ मिलेगा, यहीं, तो यहीं पे आपको वो द्वीप भी मिलेगा इसके पड़ोस में। तो स्पेन के पड़ोस में आपको कौन सा याद रखना, बालियारिक द्वीप समूह। अब लिखा है इसका झंडा स्पेन से अलग है, लेकिन इस द्वीप समूह में चार बड़े मुख्य द्वीप हैं। कौन कौन से, ये भी उसमें नहीं लिखा है मैप में, पढ़ लीजिए कौन कौन से। एक है मल्लोरका, एक है मेनोरका, एक है इबिजा, एक है फॉर्मेंटेरा। तो गाइस देखिए ये नाम जो है ना फिलहाल ऐसा क्वेश्चन अभी तक तो पूछा नहीं गया, ठीक है। अभी हम क्वेश्चन भी देख लेंगे, देख लीजिएगा पूछा गया कि नहीं पूछा गया। बालियारिक द्वीप समूह का राजधानी नगर पाम डी मल्लोरका है, ठीक है। अब 1833 में बालियारिक एक क्या है, स्पेनिश प्रांत के रूप में स्थापित किया गया था और 1883 सॉरी 1983 में स्वायत्त हो गया। चलिए अब इसमें लिखा है मेलनेशिया, मेलानेशिया ओशेनिया का एक क्या है उपक्षेत्र है, जिसका विस्तार पश्चिमी प्रशांत महासागर के अंत किनारे पर पूर्व में फिजी से लेकर पश्चिम में क्या है अराफुरा सागर तक है, ठीक है। तो पूर्व में फिजी से अराफुरा सागर तक है, ठीक है। इस क्षेत्र के मुख्य द्वीपों के नाम देख लीजिएगा, इस कौन कौन से, फिजी हमने देख लिया, अराफुरा सागर तक है, ठीक है। कौन से, मेलानेशिया, ये ओशियान सॉरी ओशेनिया का ही एक उपक्षेत्र है, क्या, मेलानेशिया। तो गाइस यहाँ पे देखिए इसके अंदर कौन कौन से द्वीप आ न्यू गिनी हमने देख लिया कहाँ है, बिस्मार्क द्वीप समूह हो गया, सांता क्रूज हो गया आपका। देखिए गाइस जब ऑस्ट्रेलिया के साइड में आप इस साइड देखेंगे ना तो आपको ये सारे जो है छोटे छोटे द्वीप मिल जाएंगे। तो इसके लिए आप क्या करेगा, ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट खोलिएगा, ठीक है, तो आपको मिल जाएंगे।
तो देखिए यहाँ पे है न्यू गिनी हो गया, बिस्मार्क द्वीप समूह हो गया, सांता क्रूज हो गया, वनुआतु हो गया, सोलोमन हो गया, फिजी, न्यू कैलेडोनिया हो गया। तो गाइस देखिए बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप वर्ल्ड मैप खोलेंगे तो ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट को खोलेंगे ना, उसके पड़ोस में आपको सब मिल जाएगा। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप एक क्या है, द्वीपीय महाद्वीप है, मतलब कि ये भी एक द्वीप है, चारों तरफ से समुद्र से ढका हुआ, मतलब चारों तरफ से इसके समुद्र है, ठीक है, एक द्वीप की तरह है, बहुत बड़ा भी नहीं है, बहुत छोटा भी नहीं है। तो ये आकार की दृष्टि से विश्व का छठे नंबर का महाद्वीप है, यानी कि अगर हम बात करें तो सबसे छोटा आकार इसी का है, ठीक है। तो इसलिए इस इस पूरे महाद्वीप पर ऑस्ट्रेलिया देश की ही प्रभु संप्रभुता स्थापित है। मतलब इसने कहा कि भैया इस पूरे जो महाद्वीप है उसमें सिर्फ ऑस्ट्रेलिया है और कोई नहीं। जैसे एशिया में बहुत सारे देश हैं, इंडिया है, चाइना है और भी बहुत सारे, वैसे ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप पे सिर्फ ऑस्ट्रेलिया है, इसने ये कहा है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, जापान की बात करते हैं। तो जापान मुख्यतः चार बड़े द्वीपों, तो गाइस कौन कौन से द्वीप है देखिए जापान में सबसे ऊपर आता है होकाइडो, ठीक है, उसके बाद आता है होन्शुशु, सॉरी होन्शु, फिर आता है आपका शिकोकू और उसके नीचे आता है क्यूशु, ठीक है, क्यूशु, शिकोकू, होन्शु और होकाइडो, होकाइडो, होन्शु, शिकोकू, क्यूशु, ठीक है, ये इस तरह से आते हैं। एवं अल्प छोटे द्वीप का समूह, मतलब इसने कहा चार तो बड़े बड़े हैं, उसके बाद भी छोटे मोटे बहुत सारे द्वीप हैं। तो इसमें सबसे उत्तरी भाग पर होकाइडो सबसे ऊपर है, मध्यवर्ती मध्य भाग पर होन्शु और दक्षिण पश्चिम भाग पर शिकोकू, मतलब होकाइडो, होन्शु, शिकोकू एंड सबसे लास्ट में क्या है आपका क्यूशु, ठीक है। इसी का होन्शु जो है जापान का सबसे बड़ा द्वीप है, सेकंड नंबर पे जाता है होकाइडो, फिर होन्शु, होन्शु सबसे बड़ा है। जापान की राजधानी टोक्यो जो है ना वो होन्शु द्वीप पर है, मतलब जो सेकंड नंबर पे आया होकाइडो, होन्शु, होन्शु पे है आपका, ठीक है। ये चार ही हैं गाइस, इसको रट लीजिए। फिर लिखा है माजुली द्वीप, ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में स्थित विश्व का सबसे बड़ा जो है ताजे पानी का नदी द्वीप तंत्र है। ये भारत में असम राज्य में स्थित है। मतलब इसने ये बोला कि नदी बह रही है एक, एक क्या नदी बह रही है, ब्रह्मपुत्र रिवर बह रही, उसके बीच में आपको एक द्वीप मिल जाएगा। देखिए नदी के बीच में द्वीप मिलना कहीं नहीं है, ऐसा नहीं है, कहीं नहीं मिलेगा आपको। एक है आपका माजुली द्वीप, कहाँ पे मिलेगा, असम भारत में है। और आगे बढ़ जाते हैं फिर इसमें लिखा है फरो द्वीप समूह को शीप द्वीप कहा जाता है। क्या? शीप द्वीप। डेनिश भाषा में इस द्वीप के नाम का मतलब भेड़ों का द्वीप कहा जाता है। शीप का मतलब ही भेड़ होती है, राइट। अब लिखा है ये नॉर्वे सागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर के बीच स्थित है। तो कुछ इस तरह से अगर आप यूरोप बना दें तो यहाँ पे आपको नॉर्वे सागर मिल जाएगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा उत्तरी अटलांटिक महासागर मिल जाएगा। तो इन दोनों के बीच में आपको मिल जाएगा क्या, फरो द्वीप समूह।
ये द्वीप समूह डेनमार्क राज्य के अधीन एक स्वशासित क्षेत्र है। तो इस द्वीप समूह में 18 पहाड़ी द्वीप स्थित है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर। तो इसने कहा निम्नलिखित में से किस द्वीप समूह को शीप द्वीप कहा जाता है? ओके, तो अभी हमने पढ़ा फरो द्वीप, राइट। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा कौन सा है, इसने ये बोला। तो इधर न्यूजीलैंड, अच्छा इन सब में तो न्यूजीलैंड उत्तरी द्वीप, दक्षिणी द्वीप, न्यू फाउंडलैंड और जावा। तो गाइस इन सब में जो है आपका न्यूजीलैंड दक्षिणी द्वीप सबसे बड़ा है, ये फिलहाल हमने नोट्स में नहीं पढ़ा। तो यहाँ पे सबसे बड़ा इसमें न्यूजीलैंड दक्षिणी, देखिए न्यूजीलैंड भी दो द्वीप हैं बड़े, तो एक है उत्तरी और एक दक्षिणी, ये पूरा ऐसे करके न्यूजीलैंड हो गया, राइट। तो इसने कहा जो दक्षिण वाला है वो बड़ा है, फिर उसके बाद इसने कहा जावा है, फिर न्यूजीलैंड का उत्तरी द्वीप है और फिर है न्यू फाउंडलैंड है, राइट। आगे बढ़ते हैं, संसार का सबसे बड़ा द्वीप तो गाइस ये तो हम जानते हैं ग्रीनलैंड है, ठीक। संसार का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है। उपरोक्त सभी, अच्छा इसने सबके क्षेत्रफल लिखे, डेनमार्क इसके अधीन है, सॉरी ग्रीनलैंड डेनमार्क के अधीन है और इसमें बहुत सारे और छोटे छोटे द्वीप भी हैं। फिर सेकंड नंबर पे है न्यू गिनी, थर्ड नंबर पे बोर्नियो, फिर आता है आपका मेडागास्कर, ठीक है। तो मेडागास्कर को ही हम बोलते हैं मालागासी। दुनिया में सबसे बड़ा ग्रीनलैंड के बाद कौन सा द्वीप तो हमने पढ़ा था गाइस, हमने पढ़ा था न्यू गिनी। फिर लिखा निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है, तो कौन सा सही है पढ़ लेते हैं। इसमें नूक की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है, तीन मीटर, ठीक है, ये कुछ नया नहीं है इसमें। तो गाइस न्यूक है कहाँ ये भी देख लेते। ग्रीनलैंड क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, तो ग्रीनलैंड डेनमार्क की के अधीन है, बिल्कुल हमने पढ़ा। जो नूक है ना, ग्रीनलैंड का सबसे बड़ा नगर भी है और नगर और राजधानी भी है नूक ही ग्रीनलैंड की, और समुद्र तल से ऊंचाई एक से तीन मीटर है इसकी। ग्रीनलैंड निम्न देशों में से किस देश का भाग है, तो अभी हमने पढ़ा था डेनमार्क का। तो वैसे यहाँ आंसर है ए, ए था डेनमार्क। निम्नलिखित में से पूर्वी द्वीप समूह का कौन सा द्वीप जो है तीन देशों में विभाजित है, तो हमने पढ़ा था बोर्नियो, कौन कौन सा, इंडोनेशिया है, ठीक है, दूसरा था मलेशिया था, फिर ब्रुनेई, तीन था ना। तो वैसे देखिए यहाँ पे लिखा है कि बोर्नियो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है, ऑस्ट्रेलिया के उत्तर में स्थित है, ठीक है। तो इसमें जो है राजनीति राजनीतिक रूप से ये इंडोनेशिया सेवेंटी थ्री परसेंट है इसमें, और मलेशिया ट्वेंटी सिक्स और ब्रुनेई एक परसेंट है। अब लिखा है निम्न में से कौन सा द्वीप क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, तो इसमें लिखा है बोर्नियो, मेडागास्कर, आपका ग्रेट ब्रिटेन है, सुमात्रा। तो गाइस इन सब में बोर्नियो, ठीक है, और वैसे विश्व में तीसरे नंबर पे है ये, ठीक है। तो बाकी आप देख सकते हैं सबसे बड़ा इन सब में कौन सा हो गया, बोर्नियो हो गया। सेकंड नंबर पे कौन सा हो जाएगा इन्हीं सब में मेडागास्कर, उसके बाद सुमात्रा और उसके बाद ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन।
कालीमंतन जिस द्वीप का अंग है वह कौन से द्वीप का अंग है कालीमंतन? तो हमने पढ़ा था बोर्नियो, किसका पार्ट है? अ, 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 इंडोनेशिया का। अब लिखा है मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप है, ओके बिल्कुल हिंद महासागर में। मेडागास्कर कौन से महासागर में? हिंद महासागर में हो ऑब्वियसली। जब आप बनाते हैं यहाँ पे अफ्रीका, अफ्रीका के इधर आपको हिंद महासागर में मेडागास्कर मिल जाता है। मेडागास्कर द्वीप हिंद महासागर में दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है। इसके पूर्व में है मॉरिशस एंड पश्चिम में है अफ्रीका की मुख्य भूमि। और उसमें भी क्या है, जैसे यहाँ पे इसने कहा ये है मेडागास्कर, यहाँ पे आपको मिल जाएगा मॉरिशस और यहाँ पे आपको मिल जाएगा मोजाम्बिक, अफ्रीका में मोजाम्बिक मिल जाएगा। तो गाइस देखिए ये जो आपका एरिया है ना, ये कौन सा एरिया बता रहा है, ये देखिए आपको दिख जाएगा हमारा प्यारा भारत, ये दिख जाएगा आपको मेडागास्कर, ठीक है। अब आपको बताना है ये है, ये लिखा है वन, ये लिखा है टू, थ्री एंड फोर, ये सब बताना है क्या क्या है। चलिए आइए देखें ऑप्शंस। अरे इसमें ऑप्शन, अच्छा ये लिखा है सेशल्स, अर्थात इसमें लिखा है नीचे दिए गए मानचित्र में हिंद महासागर क्षेत्र में चार द्वीप, अर्थात ए सेशल्स, बी अच्छा Chagos, C Mauritius and D आपका सोकोत्रा बता रखा है। तो देखिए चलिए पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे देखिए, देखिए ये वाला अभी हमने देखा मेडागास्कर के पूर्व में था मॉरिशस, तो यहाँ लिख देते हैं सी, ठीक है। और गाइस बात करते हैं तो ये जो है ना, ये हमने जब नोट्स में पढ़ा था तो ये था आपका सेशल्स, ये हो गया ए, नहीं सॉरी ये सेशल्स नहीं है गाइस, ये है चागोस, ये बी है आपका, और ये वाला है आपका सेशल्स ए, और ये आपका है सोकोत्रा डी, ठीक है। यानी हमारा कुछ आंसर होना चाहिए गाइस, क्या होना चाहिए, थ्री फिर वन फिर ए बी सी, यानी कि फोर और फिर टू, ठीक है, three one four two, three one four two, चलिए थ्री वन फोर टू है आंसर। तो गाइस इसने कहा सेशल्स जो है आपका तीन से दिखाया गया, मेडागास्कर के उत्तर में हिंद महासागर में, ये अक्षांश देशांश स्थिति लिखी है वो हमें जरूरत नहीं। चागोस की अगर बात करें तो ये वन से दिखाया गया, हिंद महासागर के मध्य में स्थित है ये। यही हमने नोट्स में भी पढ़ा था कि हिंद महासागर ये रहा आपके, इसके मध्य में बिल्कुल कौन सा है, चागोस। फिर लिखा है मॉरिशस मेडागास्कर के पूर्व में दिखा, और सोकोत्रा जो है आपको यमन के अधिकार क्षेत्र में है। और यमन कहाँ होता है गाइस, यहाँ पे आपको मिल जाएगा यमन, यमन ओमान, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित द्वीपों में कौन जो है दक्षिण हिंद महासागर में स्थित है? तो है चागोस, मॉरिशस, मालदीव एंड सेकेलीज। तो गाइस हमारा आंसर है मॉरिशस, दक्षिण में है, ठीक है। और चागोस भी हिंद महासागर में लेकिन सेंटर में है। और लिखा है निम्नलिखित प्रशांत निम्नलिखित प्रशांत महासागरीय द्वीप में से कौन मेलानेशिया द्वीप समूह में सम्मिलित है? ओके, तो गाइस इसका आंसर है आपका सोलोमन द्वीप। तो देखिए यहाँ लिखा है मेलानेशिया ओशिया ओशेनिया का ही एक उपक्षेत्र है जिसका विस्तार पश्चिमी प्रशांत महासागर के अनंत किनारे पर पूर्व में फिजी से लेकर पश्चिम में कहाँ पे है, अराफुरा सागर तक है। अब इसमें कौन कौन से द्वीप है? न्यू गिनी आ गया, बिस्मार्क द्वीप समूह आ गया आपका, सांता क्रूज आ गया, वनुआ वनुआतु, सोलोमन आ गया and Fiji and New Caledo Caledonia आ गया, ठीक है। अब है डियागो गार्सिया कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है गाइस? डियागो गार्सिया जो है आपका हिंद महासागर में स्थित है। इसने लिखा सुदूर उत्तर पश्चिम में आसे से लेकर पूर्व में टॉरस जलडमरू तक दूरी पाँच हज़ार मील है, जो लगभग उतनी है जितनी लंदन से बगदाद। बगदाद कहाँ है? इराक में, राइट, इराक की राजधानी बगदाद। तो इस मतलब आप लंदन से बगदाद तक आ रहे हैं, तो इस द्वीप समूह में चौदह हज़ार द्वीप हैं, ठीक है। इसमें से कुछ आ, कुछ मात्र विषुवतीय क्षेत्रीय शैल है और अन्य भी अन्य में कुछ विश्व के विशालतम द्वीप हैं। ये वि, आ, ये विवरण निम्नलिखित में से किसके स्थित है? मतलब इसने कहा कि यार इतने सारे द्वीप जो हैं वो कौन सा देश है, ये बोला। तो हमारा आंसर है इंडोनेशिया। तो कहानी ये है कि एक इंडोनेशिया हमारा आंसर है। तो ये द्वीप समूह जो है पश्चिम में आसो से लेकर जो है पूर्व में टॉरेस जल डमरू तक हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के मध्य में अवस्थित है। तो इंडोनेशिया के क्या है, हाइड्रो ओशनोग्राफिक विभाग के अनुसार इंडोनेशिया द्वीप समूह में कुल कितने सत्रह हज़ार पाँच सौ आठ द्वीप है, जिसमें से छः हज़ार के नाम हैं और उसमें से भी एक हज़ार पे लोग रहते हैं बस। तो गाइस ये जो स्थिति है वो है अटलांटिक ओशन की। क्यों? क्योंकि ऊपर है नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पे है साउथ अमेरिका, ये है अफ्रीका। तो ये हो गया आपका साउथ अटलांटिक ओशन, ये हो गया आपका नॉर्थ अटलांटिक ओशन। इसमें आपको द्वीप बताने हैं कौन कौन से हैं, ठीक है, यानी वन टू थ्री फोर में। तो गाइस देखिए, तो वन से कैसे चला जाए, वन टू थ्री फोर मतलब वन टू थ्री फोर ऐसे जाना है आपको, राइट। तो देखिए फोर पे आपका आ जाएगा फॉकलैंड, ये रहा आपका फॉकलैंड, ठीक है। तो फोर तो हो गया हमारा आंसर फॉकलैंड का, और बाकी भी देख लेते हैं कहाँ पे फोर में फॉकलैंड लिखा है। तो एक यहाँ पे भी लिखा है फॉकलैंड, ठीक है। अच्छा आंसर ही ले, तो गाइस यहाँ पे लिखा है एजॉस, फिर लिखा है वर्डे अंतरीप एंड बहामास फॉकलैंड।
तो सबसे ये है एजोर्स, ये हमने देखा भी था कहाँ पे अभी नोट्स में, ठीक है। और सेकंड नंबर पे था गाइस हमारा बहामास, थर्ड नंबर पे था हमारा वर्डे अंतरीप यहाँ पे, और ये है हमारा फॉकलैंड। तो इसने बोला जो एजोर्स है वो पुर्तगाल के उसमें है, कैप वर्डे, बहामास द्वीप, फॉकलैंड, यूके द्वीप को प्रदर्शित करते हैं। यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम। कौन सा कथन सही नहीं है? आइए डायरेक्ट फॉकलैंड द्वीप समूह हिंद महासागर में स्थित है। गाइस बिल्कुल गलत, अभी हमने देखा ये साउथ अटलांटिक ओशन, अटलांटिक महासागर में है, दक्षिणी अटलांटिक महासागर में है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दक्षिण पूर्व में, जैसे ये दक्षिण अमेरिका है तो इसका दक्षिण पूर्वी साइड है यहाँ पे, तो यहाँ पर अवस्थित है। और ये जो है न्यूजी सॉरी यूनाइटेड किंगडम का समुद्र पारी भाग है, ठीक है। और शेष कथन इसमें सही है, आई सही वाले भी देख लेते हैं। तो इसे नामीबिया अफ्रीका में स्थित है, बिल्कुल सही है। निकारागुआ मध्य अमेरिका में है, बिल्कुल सही है। आपका यमन जो है एशिया में, बिल्कुल सही है। नहीं पता हो तो आप लोग मैप देखिए। फिजी द्वीप अवस्थित है, फिजी कहाँ पे है भाई? प्रशांत महासागर में है, ठीक है। तो ये आ गया आंसर आपका प्रशांत महासागर। तो इसमें फिजी जो है दक्षिण प्रशांत महासागर का एक द्वीपीय राष्ट्र है। ये जो है वनुआतु के पूर्व में है, टोगो के, टोगा के जो है पश्चिम में है, तुवालू के दक्षिण में। जापान का विशालतम द्वीप कौन सा है? तो सेकंड नंबर पे हमने कौन सा देखा था गाइस? आपका होन्शू, और यहीं पे जापान की राजधानी भी है टोक्यो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है जापान की राजधानी है टोक्यो। चार बड़े द्वीप हैं आपका, होक्काइडो, होन्शू, शिकोकू एंड क्यूशू, और लाइन से ऐसे नीचे की तरफ आएंगे, ठीक है। अब लिखा है भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? अभी हमने पढ़ लिया, रिपीट हो गया क्वेश्चन। तो लिखा है जापान के निम्नलिखित चार द्वीपों का उत्तर से दक्षिण में बताएं तो होक्काइडो, होन्शू, शिकोकू, क्यूशू, ठीक है। जहां आंसर हो वो आप देख लीजिए, सी है आंसर, ठीक है। चलिए अब लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा जापान का चार प्रमुख द्वीपों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम है? रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, आप लोग देखिए। मकाओ द्वीप का चीन को स्थानांतरण कब हुआ था? मकाओ द्वीप चीन को कब मिला था? तो कब मिला था गाइस? 1999 में मिला था। मकाओ जो है प्रायद्वीप है, चीन के मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ है, ठीक है। लंबी वार्ताओं के बाद क्या हुए समझौते के तहत पुर्तगाल ने इस द्वीप को दिसंबर 1999 में चीन को दे दिया था आधिकारिक तौर पे। फिर एक है इसमें बालियारिक, बालियारिक द्वीप समूह कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है गाइस? भूमध्य सागर में स्थित है। कहाँ पे, किसके पड़ोस में? स्पेन, स्पेन के। तो स्पेन का स्वायत्त प्रभाव है यहाँ पे, ठीक है। अब आ जाते हैं किस नदी पर विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो वो है ब्रह्मपुत्र नदी, नदी पर है, और कहाँ? असम, भारत में है। ओके, कौन सा है? माजुली द्वीप, राइट। तो माजुली द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में स्थित विश्व का सबसे बड़ा ताजे पानी का नदी द्वीपीय तंत्र है। निम्नलिखित में से कौन एक द्वीपीय महाद्वीप है? द्वीपीय महाद्वीप मतलब इसने कहा जो महाद्वीप है वो द्वीप की तरह है, तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है गाइस उसमें सिर्फ एक ही देश है जो है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। तो डी आंसर है इसका ऑस्ट्रेलिया।
आकार की दृष्टि से अगर बात करें तो छः छठे नंबर पर महाद्वीप है ये। फिर इसमें लिखा है ग्रेनाडा। ओके, ग्रेनाडा अवस्थित है। कहाँ पे अवस्थित है गाइस? ये है आपका कैरिबियन सागर में। कैरिबियन सागर कहाँ है देख लेते हैं। ये है आपका नॉर्थ अमेरिका, ये है साउथ अमेरिका, इसके बीच में आपको मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ पे कहीं मिल जाएगा आपको कैरिबियन सागर। ग्रेनाडा, ग्रेनाडा दक्षिण पूर्वी कैरिबियन सागर में स्थित एक द्वीपीय देश है। ग्रेनाडा देश में तीन द्वीप सम्मिलित है। कौन से हैं? ग्रेनाडा, कैरिको, पेटिट मार्टिनिक, जो विंडवर्ड द्वीप समूह के दक्षिण छोर का निर्माण करते हैं। ग्रेनाडा को मसाला द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप अपने लवण पटल संसाधनों के लिए जाना जाता है? तो वो हो गया आपका सेंट मार्टिन द्वीप। तो कुछ नया है ये, मतलब नोट्स में हमने नहीं पढ़ा है। सेंट मार्टिन द्वीप जो है आपका कैरिबियन सागर और अटलांटिक महासागर के मध्य में अवस्थित है। 1493 में जो है कोलंबस ने यहाँ यात्रा की और इसका नाम जो है सेंट मार्टिन ऑफ टूस के सम्मान में रखा। तो इस द्वीप के दक्षिण हिस्से में तटीय लैगून और नमक पेन, लव, नमक पटल है जो बहुत प्रसिद्ध है और ये द्वीप अपने लवण पटल संसाधनों के लिए जाना जाता है। निम्नलिखित में से किस देश में सर्वाधिक द्वीप हैं? तो गाइस किस में है? तो वो है आपका इंडोनेशिया, सत्रह हजार पाँच सौ आठ द्वीप है। सबसे ज़्यादा इंडोनेशिया सत्रह हज़ार के आसपास हो गए, फिलीपींस सात हज़ार छः सौ इकतालीस, Maldives one thousand sorry one thousand one hundred and ninety two and Cuba four thousand one hundred ninety five. Indonesia के हाइड्रो ओशनोग्राफिक विभाग के अनुसार इंडोनेशिया द्वीप समूह में सत्रह हज़ार पाँच सौ आठ द्वीप है, जिसमें से लगभग छः हज़ार के नाम है और एक हज़ार पर लोग रहते हैं। ठीक है, तो गाइस यहाँ बसे हुए मतलब एक हज़ार द्वीप। तो गाइस यहाँ पे देखिए चैप्टर हो गया खत्म। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर करिएगा एंड बस मिलते हैं गाइस आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, जो कि है झीलें एवं जलप्रपात।